मुम्रा बाइपास पर रात करीब दो बजे के आसपास एक कैंटेनर की एक दूसरे कैंटेनर से पीछे से जबरदस्ट टककर हो गई है दरसल नवासेवा से नासिक की तरफ जा रहा ये कैंटेनर मुम्रा बाइपास समराट नगर के सामने हाथसे का शिकार हो गया टककर की वज़ा से कैंटेनर का आगे का हिस्सा पूरी तरह से दब गया ड्राइबर सतेंद रियादो इस्टेरिंग में पूरी तरह से फस गया था जो हाथसा हुआ है उसकी वज़ा ब्रेकर बताई जा रही है बताया जा रहा है कि आगे चल रहे एक कैंटेनर ड्राइवर ने ब्रेकर की वजह से ब्रेक लगा दिया मगर तभी पीछे से चल रहा ये कैंटेनर आगे वाले कैंटेनर को जबरदस्ट टकर मार दी इस टकर में पीछे वाले कैंटेनर का आगे का हिस्सा डैमेज हुआ है और ड्राइवर सतेंद रियादो 60 वर्षिये बुरी तरह से इस कैंटेनर में ही फंस गया घटना के बाद आगे चल रहा कैंटेनर ड्राइवर फरार हो गया मौके पर मुम्बरा पुलिस दमकल विभाग की टीम पहुँच गई और हाथसे की वज़ा से काफी देर तक मुम्बरा बाईपास पर ट्राफिक जाम की स्थिती बनी रही आपको बता दे की लगभक एक घंटे की कड़ी मशकत के बाद कैंटेनर का कुछ हिस्सा काटा गया और उसके बाद ड्राइवर सतेंद यादो को बाहर निकाला गया ड्राइवर सतेंद रियादो के दोनों पैर में चोट लगी है बहराल केंटेनेट ड्राइवर सतिंद रियादो को इलाज के लिए कलवा छत्रपत श्रीवाजी महराज हॉस्पिटल में भरती कराया गया है